दुनिया के सबसे बड़ा सेवनिस्टार होटल इसके अंदर जाकर कोफी पीनेगा तो कोफी का प्राइस इसका जो मिलते हैं आपको मिलता है 200 दिरम इंडिया के 4 अजार देखते हैं किसा आनद बिनने वाला है वागी को दिख रहे हो किलोल जोगनेगे का तो जोगनेगा करते हैं कि अगदेनल किसार इसके मार्क में और वालाग जोन कि दॉड फांच का दो आट का थीन और गारगन जाएक, तो हम कह दोन का रहiran में तुटन में अगद़न लग जाएगा तो जिरा में आदा घंटा लगता है तो गाइस जैसे अपने देखा फॉस्टर में दुनिया का सबसे बड़ा गाइस अलड़ी आपने मेरा वीडियो जो था पैट्रोल पंका मैंने आपको इसमें रिवीविक दिया था तो इस टेंब क्या था वीडियो ज्यादा बड़ा था तो मैंने वह और उसमें एड़ने किया है तो बट मैं आज इसका इस्पेसल ब्लोग बनाऊंगा आप सबके लि तो गाइस अलड़ी आभी आप देरोग गैंप मैं अभी इनके पास गादा जो सिकूर्टी काड़ है वे बोले कि आपकी अंदर एंट्री नहीं हो पाएगी इतने आप मतलब यह बूग नि करोगे इसने अंदर एंट्री नहीं है तो गाइस अपनी जो बूगिंग नहीं थ अब हमारा वेडियो अंदर लेके अपने यूट्यूब सेने पर लगातों उसके कोई कोपीरेट नहीं देगा हम लोग तो गैस यह से मैं तो अंदर नहीं जा पाया बट इसके लिए तो मैं आपको नाराज निकरूंगा ठीक है ना इसके अंदर का वेडियो है जो मैं अभी प्राइविट लिफ्ट रखी गई है और इन सुईट्स में अपना प्राइविट सेनेमा भी मौजूद है साथ जुमेरा बीच से तेरा सो फिट दूर एक प्राइविट आइलेंड पर बना हुआ यह होटल दुबाई का ड्रीम पैलेस भी कहलाता है इस होटल का इंटिरियर दुबाई के रूलर शेख मौमद बिन रशीद की पसंद पर बनाया गया था और इसी वज़ा से इसमें हर उस चीज़ का इस्तमाल किया गया है जो दुनिया की सबसे महंगी चीज़ों में शुमार होती है वो जो जो किसी महल से कम नहीं है इस आली शान होटल तक पहुँचने के लिए एक प्राइवेट ब्रिज बना हुआ है लेकिन ये आप्शन सिर्फ उन लोगों के लिए है जो यहां बायर रोड आना पसंद करते हैं वी आई पीज के लिए खास तोर पे होटल के टॉप पर एक हैली पैड भी मजूद है यानि अगर आपने बुर्जल अरब में सुईट बुक करवाया है तो दुबई इंटरनेशनल एरपोर्ट पहुँचने पर आपको दो आप्शन्स दिये जाएंगे या तो आप चमकती धमकती प्राइवेट रोल्स रॉइस चूस करें या फिर प्राइवेट हेली कॉप्टर जो पूरे दुबई के शानदार नजारे दिखाने के बाद होटल के रूफ टॉप पर लेंड करता है और जहां एक टीम वेलकम के लिए पहले से ही मौजूद होती अंदर एंटर होते ही एक मेजिकल व्यू आपका इंतजार कर रहा होता है ये 180 मीटर उनचा एट्रियम है जिसको दुनिया का सबसे उनचा तरीन एट्रियम होने का एजाज भी मिल चुका है साथ ही साथ जिस तरफ नजर दोड़ाई जाए सिर्फ गोल्ड ही गोल्ड नजर रिसेप्शन डेस्क, टेबल्स, चेर्ज, लेंप स्टेंड्स, एलिवेटर्स और हता के डस्क बिन्स भी गोल्ड प्लेटेड है एक एस्किमेट के मताबिक बुर्जल अरब में पूरे 24,000 स्कुर मीटर गोल्ड की चादर लगाई जा चुकी है और रहता है अलगे दूर से देखा जाए तो ये बिल्डिंग काफी ओंची दिखाई देती है लेकिन पूरे बुर्जल अरब में सिर्फ 202 स्वीट्स हैं उस कहाना बातरूम भी मौजूद है इस बातरूम में वाश बेसंस पे भी काफी गोल्ड का यूस किया गया है साथ ही साथ वेट स्केल और डस्ट बिन भी गोल्ड लेटिड है वेट जाती है रेस्टोंस की अगर बात की जाए तो जहां दूसरे होटेल्स में दो या तीन दाइनिंग एरिया होते हैं वुच्छल अरब में पूरे छे रेस्टोंस हैं ये तमाम रेस्टोंस अपनी अपनी लुक्स की से मशूर है इन तमाम रेस्टोंट्स में मौजूद शेफ्स दुनिया जहां की हर डिश बनाने के एक्सपर्ट है तो गाइस अब मुझे है ना अगली बार में जुरूर रहूंगों आपे क्योंकि इसके अंदर जाने के लिए अगर आप अंदर जा सकते हो मुश्किल नहीं है आँगे चाए पानी पी सकते हो तो अल्यडी मेरा एक मतलब आज से एक मतलब अश्क अपना है इसके अंदर जाकर कोफी पीनेगा तो कोफी का प्रस इसका जो मिलतेा आपको मिलता है 200 दिरहम इंडिया के 4000 तो काई ज्यादा भी नहीं है और और को बहुत ज्यादा भी है बह अगर तुम रोएते हो एक रात के लिए तो एक रात का इसका तुम्हारा जो होता है है तो गाइस घरी बहुत ज्यादा है और अभी 43 तामान हो रहा है कपड़ा फूरी तरह भेग सुगा है तो गाइस अपने पूरी तरह से वीडियो देख लिए अंदर का जोज़स के कंटिशन है क्या प्राइस है बट दोस्तों मैं आपको इतने कहना साथ हो कि यहार मैं पूर अंदर जागे रिपीड होंगा तो बस बाइस में आपको आपको आप तो इना कहना साथ हो वीडियो के एंड में आपकर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्यादा लाइक करते हैं और बाकी आपके मान में जो भी सवाल जबाब हो तो बहुत सक कमेट कर सकते हो बाकी तो अपके लगी लगी तो तो